स्वागत है चैनल Telly Khazana में, आ गया है यारों का यार होस्ट राहुल भोज सेट से बड़ी update लेकर। जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दिल, दिमाग और दम को डिसमेंटल कर दिया गया है। मैंने आपको बताई थी बात सबसे पहले कि कैसे जो है सब लोगों को चौक चौराहे पर रहने को मजबूर कर दिया है। मैंने आपको बताया था कि मुनव्वर और मनारा के बीच में एक तगड़ी फाइट हुई है और अभी मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे फिर से बिग बॉस ने डिसमेंटल हुए ग्रुप को फिर से एकजुट बना दिया है और इस बार दिल, दिमाग और दम में कंटेस्टेंट्स को चेंज कर डाला है। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लो फटाफट। सबसे पहले मैं बताता हूं बातें। एंड अगर आपने मेरा नया चैनल राहुल भोज कॉमेडी को नहीं देखा है, कमेंट सेक्शन में लिंक पेस्ट कर दूंगा, एक बार जाइएगा यूट्यूब में सर्च कीजिएगा और आपको ढेर सारा फन कंटेंट मिल जाएगा, मजा आ जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं आखिरकार दिल, दिमाग और दम में क्या कुछ हलचल हो रही है। तो मेरे पास लिस्ट आ गई है कि बिग बॉस ने किस तरीके की पिच करी है चीजें। अंकिता, विक्की, खानजादी, अभिषेक, आ, सना और अपने ये अनुराग, इनको जो है बिग बॉस ने दम के मकान में भेज दिया है। बिग बॉस ने बोला कि भाई तुम्हें दम लगता है तो तुम जो है दम के दिमाग में भेज दो। अब यहां पर दोस्तों आप लोगों को बता दूं तो बिग बॉस ने एक बहुत बड़ा प्रपोजल जो है वो दिमाग के मकान के लिए फेंका था। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बता दूं तो ऐश्वर्या, नील, समर्थ, ईशा ने हाथ अपने उठाए फॉर दिमाग का मकान, ठीक है। और बिग बॉस ने इन्हें जो है दिमाग के आ, मकान में रहने के लिए प्रपोजल्स डाले। बिग बॉस ने इनको एक एक करके बुलाया और इनसे बातचीत करी। नील से बोला कि आ, नील से बोला कि तुम्हारे अंदर ऐसी क्या चीज है जो दिमाग के दिमाग में रहने के लिए तुम जो है यू नो एक एक परफेक्ट कैंडिडेट हो। जिससे वो कहते हैं कि मैं रूल्स एंड रेगुलेशंस को अच्छे से फॉलो करता हूं। फिर उसके बाद उन्होंने ये भी बोला कि मैं जो है, एक सेकंड ना दोस्तों, हाँ, मैं रूल्स और रेगुलेशंस को अच्छे से फॉलो करता हूं और मैं मुन्ना का कंपटीशन बनूंगा और मैं फिगर आउट करूंगा कि उसके मूव्स क्या हैं, उसके बेसिस क्या है। उसकी प्ली को रिजेक्ट कर दिया गया। फिर उसके बाद दोस्तों आती है बारी अपने नन अदर देन ईशा की। ईशा बोलती है मैं कैपेबल इनफ हूं, मेरे पास पावर्स हैं एंड मैं अपने डिसीजंस खुद ले सकती हूँ और मैं जो है इसी मकान में रहूंगी। एनिमीज को जो है मैं you know stand alone he tackle कर सकती हूँ। खानजादी जो एनिमी है घर की उसको मैं बराबर दे सकती हूँ, मुनव्वर को कंपटीशन दे सकती हूँ और ये सारी अंकिता भी मेरी एनिमी हो जाएगी कमिंग डेज में। उसकी प्ली को होल्ड कर दिया गया। फिर उसके बाद दोस्तों बारी आती है समर्थ बाबू की। समर्थ कहते हैं कि मैं सेंसिबल इनफ हूं और मैं जान लगा दूंगा और मैं जो है विक्की के रडार में विक्की के रडार में हूं, उसका एनिमी बन के, तो मैं जो है you know Munawar और मुनारा की, की मनारा की फ्रेंडशिप ले लो या फिर उसके फ्रेंड्स बनाने का तरीका ले लो, इंपॉर्टेंट कौन है कौन नहीं है, उन सबको प्रॉपर तरीके से मैं आ, पेश करूंगा। और वो जो है फ्रेंडशिप भी काफ़ी ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाते हैं, ऑर्गेनिक हो जाती है मेरी, तो उसकी प्ली को भी होल्ड कर दिया गया। ऐश्वर्या ने बोला कि पावर का फ़ायदा उठाना वो चाहेंगी और फ्रेंड्स एंड एनिमीज जो हैं उनके लिए बेटर हैं, इक्वल हैं और फ्रेंड्स उनके उनकी लाइफ में मोर फ्रेंड्स है एनिमीज के कंपेयर में और उनकी प्ली को भी होल्ड कर दिया गया। अब बिग बॉस ने अनाउंस किया कि ऐश्वर्या की जो प्ली थी वो बहुत ज़्यादा क्लूलेस थी बट ऑनेस्ट थी और यही फॉल्ट है। इस वजह से अब एक काम करते हैं कि ऐश्वर्या और अरुण को दिमाग का मेंबर बना देते हैं और साथ ही साथ जो बचे हुए कंटेस्टेंट्स हैं यानी कि ईशा, समर्थ, मनारा, मुनव्वर, रिंकू, नील, इनको दिल का मकान दे देते हैं। तो बिग बॉस ने इस तरीके का फैसला लिया है। चलता हूं।